नमस्कार मैं हूँ आपके साथ कंचुन भारत दुआच और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जीवन कुश अपनी पहली ही फिल्म फूल और कांटे से दर्शकों के दिलों पर राज करने वाली मधुने अपनी खूपसूरती और अपनी एक्टिंग के बल पर बॉलिवुड में एक मुकाम हासिल किया उन्होंने कई मल्यालम, तमिल, तेलगू और हिंदी फिल्मों में भी काफी अच्छा काम किया वो अच्छे अभिनेतरी होने के साथ साथ एक अच्छी डांसर भी है शायद यही वज़ा है कि पचास की उम्र में वो आज भी 30 साल की लड़कियों को अपनी फिटनिस के जरिये मात दे देती है तो चले दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मधू की फिटनिस का रास क्या है साथ ही उनका डाइट प्लाइन भी आपसे डिसकस करेंगे मधू बताती हैं कि वो बच्छपन से ही एक्सेसाइस करती आ रही है साथ ही वो बच्छपन से स्पोर्स भी खेलती है इसलिए शायद उनकी बॉड़ी इतनी फिट है वो पूरी ओवरॉल बॉड़ी की डिवलेप्मेंट को ही फिटनिस मानती है मधू को ज्यादा जिम जाना पसंद नहीं है लेकिन उन्हें एरोबिक्स करना बहुत पसंद है वो बताती हैं कि एरोबिक्स के जरीए आप अपनी बॉड़ी को बहुत ही जादा फिट रख सकते हैं इसके अलावा उन्हें साइक्लिंग करना बहुत पसंद है और रेगिलर रॉनिंग भी करती है लेकिन वो अपनी उमर के हिसाब से अपनी एक्सरसाइस का पैटन बदलती रहती है जैसे कि उन्होंने बताए कि आज कल वो स्ट्रेचिंग पर जादा ध्यान दे रही है क्योंकि कई बार उनकी मुसल्स पेन होती है जिससे स्ट्रेचिंग करके वो काफी हद तक अपना दर्द कम कर पाती है इसके अलावा वेड ट्रेनिंग और काडियो भी वो करती है चलिए अब आगे बढ़ते हैं और अब बताते हैं कि आखिर वो कौन सा डाइट प्लैन फॉलो करती है मधू बताती हैं कि वो सुभा सुभा सबसे पहले दाल चीनी और अद्रक को पानी में उबाल कर उसमें नीबू और शेहद मिला कर पीना पसंद करती है वो इसके फाइदे बताती हैं कि इससे आपके immunity स्ट्रॉंग होगी साथ ही इससे आपका metabolism भी स्ट्रॉंग होता है इसके बाद वो एक मुठी बढ़ाम खाती हैं साथ में वो कहीं बार नीबू पानी भी बीती हैं इसके बाद उनका fruits का time आता है और वो mixed fruits खाती हैं इसके बाद सिधा वो lunch करती हैं जिसमें वो घर का ही बना basic खाना खाती हैं जैसे दाल, चावल, रोटी लेकिन उनकी diet में एक चिस special होती है और वो है घी वो बोलती है कि उन्हें घी खाना बहुत पसंद है इसलिए वो चावल में कम से कम 3-4 चमज घी डालती हैं साथ ही उनकी diet में एक और ची special होती है और जिसे वो कभी skip नहीं करती है और वो होती है yogurt वो योगर्ट दिन के खाने में भी लेती है और रात में भी लेती है वो बताती है योगर्ट और घी उनकी diet से कभी भी skip नहीं होता शाम के नाश्ते में वो शेक पीना पसंद करती है चाहें वो बदाम का हो मूमफली का हो या फिर मैंगो बनाना शेक हो डिनर वो काफी light रखती है डिनर में वो soup और grilled vegetables लेती है इसके बाद वो 3-4 घंटे बाद सोने जाती है यानि वो अपने खाने को काफी ज्यादा time देती है जिससे वो digest हो सके खुद को hydrate रखने के लिए वो नारियल पानी नीबू पानी और 3-4 लीटर रिगलर पानी पीती है तो दोस्तों देखा आपने 50 के उम्र में भी मधू अपना कितना ख्याल रखती है वाकई में वो है हमारे लिए fitness inspiration अगर आप भी अपने किसी पसंदीद सेलेब्रिटी का fitness प्लान जाना चाहते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं